एक किंग जो गे है अपनी वाइफ के साथ अपने फ्रेंड को सोने के लिए कहता है यह सब कॉम्प्लिकेट हो गया क्यूंकि एक किंग अपने फ्रेंड से प्यार करता था और इसके बाद लव, बिट्रेल और रिवेंज इसके एक टेल स्टार्ट होती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको अफ्रोजन फ्लावर ये 2008 की एक कोरियन रोमेंटिक ड्रामा मूवी एक्स्पेंड करने वाला हूँ अगर आपको वीड़ा चलगता है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा अब बिना कसी तरीगे स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होते हमें बताया जाता है कि एक किंग छोटे लड़के को ट्रेंड करता था ये बड़े होकर हमेशे उसे गाड़ करते थे ये उसके लिए कुछ भी कर सकते है किंग का बच्पन में एक फ्रेंड बना जिसका नाम था हॉंग हॉंग को उसने ट्रेंड किया इन दोनों में अच्छी फ्रेंडशिप बनी ये एक साथ म्यूजिक बजा दे थे सब को चीज़े एक साथ कर दे थे अब इसके बाद ये दोरों बड़े हो चुके हैं इनके बैलेस का एक आदमी एक सर्वन्ट से बहुत प्यार करता था और उसे लेकर यहां से दूर भाग रहा था हॉंग उसका पीछा करता है फिर से बैलेस में लेकर आया किंग से धूगा करने की सजा डारेक्ली मोथ है जो भाग गया था यह हॉंग का फ्रेंड है हॉंग ने किंग से कहा इपलीज उसे इस तरह के से कोई भी पनिश्मेंट मत देना किंग ये था और हॉंग से प्यार करता है इसी वज़े से उसका सब कुछ कहना मान लेता है पैलेस में आकर हॉंग ने डिकलेर रखिया कि हमारे फ्रेंड को कोई भी मारेगा नहीं यहाब और उसका दूसरा फ्रेंड जिसका नामे नो तक इसे इसे प्रॉल्म होती है वो गहता है सजा सजा होती है किंग के कानों में खुस-पुस करकर उसके डिसीजन बदलना बन कर दो उस पर बहुत ही गुसा था किंग और हॉंग जब अकेले थे तो किंग हॉंग से बुछता है तुम भी तो बहुत सालों से मेरे साथ हो क्या अगर तुमें ऑपरजिनेटी मिलती तुम भी किसी के साथ भाग जाते है हॉंग कहता है ऐसा कभी भी नहीं होका इसके बाद किंग से मिलने के लिए क्वीन आई वो कहती है एमपरर यहाँ पर आने वाला है यानि कि किंग के ऊपर किसी और का राज है एमपरर आने पर क्वेशन करेगा कि किंग को अब तक कोई भी सन नहीं अगर ऐसा हुआ तो किंग को बदल दिया जाएगा इस प्रॉलम को सौल करने के लिए किंग के बास अब तक कोई भी आप्शन नहीं है क्वीन जब बाहर आई थो हंग से बात करती है तो उसने क्वीन को बहुत इफिल भी ब्यूटीफल सा निकलेज दिया था वो आज वी पहन रही है किंग को भाथ अच्या लगता है तो हो गयता है तुमने मेरे लिए गाना गया था आज भी गाना गाओ क्वीन भी बिफिशन सा सेंग் कर दिया तब इन पर हमला हो गया इस हमले में Hong King को प्रोटेक करता है पर King Injure हो गया इनका सेना पती Hong पर बहुत ज़्यादा गुसा हो गया गैता है तुम्हारा ज़ॉब है King को प्रोटेक करنا King जखमी हालत में था पर फिर भी कहता है कि Hong नहीं होता तो मेरी डेध हो जाती होंग को बहुत पुरा लगा होंग ने इस incident को investigate किया उसे पता चला कि उसके बैलेस के कुछ लोग इसके पीछे थे और वो बहुत जादा powerful है क्योंकि वो directly emperor के लिए काम करते हैं इन सब का मिलकर king बदलने का plan है जब तक होंग 100% sure नहीं तब तक कुछ भ यंग है ने कभी भी बेटा हो सकता है रात में इसी issue को लेकर queen king के पास आये थी हम pretend करेंगे कि एक साथ सोय थे किंग कहता है हमारे पास और एक option है वो हॉंग पर trust करता है और हॉंग queen के साथ intimate हो सकता है अगली रात सब arrangement किया गया हॉंग ने queen के साथ intimate होने के कोशिश की पर वे बात कर नहीं पाया अगली दिन ये बात king को बता देता है किंग कहता है तुम्हारे पास और दो जांस है अब सही से करना हॉंग ने पुछा कि आपने मुझे क्यों जूस किया किंग कहता है तुमसे अच्छा और कोई हो नहीं सकता रात में जाकर फिर वो queen के साथ intimate हो जा है तो उसने कहा कि आप पर जो हमला हुआ था उससे investigation करने के लिए मैं कहीं दूर जा रहा हूंग ने अपने आपको डिस्ट्राइक करने की कोशिश्टों की वो उससे queen की याद आ रही थी और रात में सो भी नहीं पाता बहुत दिन हो चुके पर फिर भी वो वापस नहीं आ देखा तो queen के लिए बाय कर लेता है king के आदमें उसे फिर से घर ले जाने के लिए पर फिर भी वो रेडी नहीं था रात में उसे पता चला कि queen की तबियत जरा खराब है वो फिर तुरंट पैलेस आ जाता है king queen को देखने के लिए गया था वो गयता है क्या तुम pregnant हो queen कहती क कि ऐसा कुछ भी नहीं वो सिर्व जरा भीमार थी जब भीमार बढ़ता था तो हॉंग उसे special drink देता है king ने अपने लोगों से कहा कि वही ट्रिंग queen को दीजिए वो गयते हॉंग ने सुबाय queen को दिया था king सप्राइस्ट हो गया कि हॉंग उसके पीछे queen से मिल रहा है रात म अपले दिन किंग ने queen और हॉंग को बुलाया कहता है queen की दवियत लास्ट टाइम बहुत ही बिगट गई थी अब थोड़े टाइम तक इन दोनों को गैब देना है यहाँ वर हम देख सकते हैं कि queen और हॉंग में attraction हो चुका था उसे मिलने के लिए गया उसने जो necklace लाया है उ राद में king को बेटा हो इसके लिए palace में एक बड़ा सा fist था queen की दासी आकर हॉंग से बात कर दिया लैबरे में हॉंग को queen से मिलना है यह दोनों मिले और वह ही intimate हो गए queen ने हॉंग को एक henkerchief दिया कहा किसे हमेशा अपने पास रखना अगली दिने फिर से उसी यही मिलने वा हॉंग को actual में queen से मिलना था पर वह आज राद मिलनी पाया अगली दिन queen का brother यहां आया है वो कुछ दिनों के लिए queen को अपने घर लेकर जाना चाता था king भी कहता है इसका अच्छे से खैल रखना king के पास एक बहुत यह अच्छा सा horse आया यह horse वो हॉंग को gift देने वाला थ वो हॉंग का garden में आने के लिए वेट करता है पर हॉंग अग queen के पास था वो उसके साथ intimate हो रहा था king ने उसका बहुत वेट किया रात हो गई पर फिर भी हॉंग वापस नहीं आया अग queen थोड़ी दिनों के लिए बाहर जाएगी तो मिल नहीं पाएंगे तो उसने हॉंग क साथ रहते थे मैं बहुत ही जेलस हो जाती थी queen ने हॉंग के लिए special rice cake भी बनवाय हुआ है यह दोनों आज बहुत ही sad थे एक दुसरे को like तो गरते पर कभी भी एक साथ हो नहीं सकते रात में हॉंग बहुत ही लेट वापस आया तो king उसे पुछता है तुम कर कह रहे थे हॉंग ने कहा कि मैं library में था बैटल के बारे में एक book पढ़ रहा था king ने इस book के बारे में सब कुछ detail पूछे पर हॉंग ready था उसने सब कुछ सही सही बता दिया किंग कहता है अगर तुम्हें battle के बारे में इतना सब कुछ पता है तो मुझसे लड़ो मुझे king की तरह मत समझना सही से लड़ना फिर ये दोनों sword fight करते है इसमें हॉंग king पर war कर नहीं पाया किंग कहता है तलवार जलाने में soul लगती है कोई technique नहीं है उसे समझ गया था कि उस पर चीट कर रहा है उसे loyalty दिखाने के लिए कहता है नेकसिन में हम देखते हैं palace के कुछ लोग जो king की खेलाफ है इनकी meeting जल रही थी इन्होंने decide कि king को overthrown करने के बाद वो queen के brother को king बनाएंगे इस meeting में queen का brother भी था king को already इस सब लोगों के बारे में पता है पर queen की brother के बारे में पता नहीं था वो होंग को भेशता है और minister लोगों पर यह हमला करते हैं इनसे सब कुछ पूछा गया तो इन्हें queen के ब्रदर के बारे में पता चला king इस वात से बहुत ही गुस्ता हो जाता है कहता है palace में फिस्ट दो जो भी टेटर है इन सब को बुलाएंगे और वहाँ मार डालेंगे सिर्क queen का brother यहां नहीं होगा उसे जाकर उसके घर में मारेंगे ब्रदर को मारने का order यह हॉंग को दिया गया हॉंग बैचारा बहुत ही टेंशन में था वी queen के ब्रदर को कैसे म दूर चले जा किंग स्मार्ट है उसने अल्रेडी अपने लोगों को बता दिया था कि अगर हॉंग ने ऐसा कुछ किया तो वह जाकर queen के ब्रदर को मार डालेंगे वो king को दिखाने के लिए टारेक लिए उसका सहरी निकाल लाते है queen घर पर वापास आ गयी थी रात में वो औ और हॉंग फिर से मिले उससे बुछती है क्या तुमने मेरे ब्रदर को मार डाला हॉंग कहता है मैंने उसे जाने दिया नेक्स डे किंग ने फिर से हॉंग और queen को बुलाय हुआ था वो गयता है अब हम फिर से इंटिमेट होना स्टार्ट करेंगे पर इस बार हॉंग queen के अपसे ठोके वो गहती है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो यह मेरा आपमान है किंग कहता है कि तुम दोनों को पता नहीं कि मैंने decision क्यों लिया है यानि कि उसने उन्हें पता दिया कि उसे सब कुछ पता है राद में queen ने हॉंग को बलाया कहती है हम यहाँ से भाग चलते हम कहीं भ रश्ता हो हुआ कहता है अब से मैं सिर्फ king के साथ ही रहूंगा वो गिंग के पास है उसे apologize करता है कहता है कि मैं death deserve करता हूँ मैंने जो भी किया यह बहुत ही गलत था अगर आपको लगे तो मुझे मार डाली है किंग कुछ भी नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है हॉं तब हम देखेंगे हॉंग के rejection के बाद क्विन बहुत ही ज्यादा upset थी उसने restart कर suicide करने की खूशिश की अब इस सब चीजों को थोड़े दिन कुजर चुके हैं किंग और हॉंग फिर से बहले की तरह फ्रेंड बने हैं एक दिन हॉंग को क्विन ने फिर से मिलने के लिए क्विन उसे कहती है कि मैं pregnant हो अगर किसी को भी पता चला तो किंग उसे मार डालेगा हॉंग गहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा वो इस चायल को welcome करेगा सब कुछ ठीक हो जाएगा वह वहाँ से जा रहा था पर किंग रोग कर उसे गले लगा लेती है ये दोनों फिर intimate होन वह उसे कहता है तुमने मुझसे कहा था ये सब कुछ फिर से नहीं होगा क्विन कहती कि सब कुछ मेरी गलती है मैंने उसे seduce किया था हॉंग ने कहा कि ऐसा नहीं मैं उसे प्यार करने लग गया हूँ इसलिए सब कुछ हुआ प्यार के बार में सुनकर किंग और भी जादा गुस्सा हो जाता है उसने हॉंग के प्राइवेट पार्ट को कट कर देने का ओर्डर दिया बाद में किंग को क्विन की प्रेग्नेंसी के बार में पता चला वो अपने आदमी से बुच्छता है कि ये बात किसी को भी पता ना चले वो बेटा मेरा हो इसके लिए क्या करना सकता है अगर तुम फिर से मेरे पास वापस आ जाओ और हॉंग ने इसके बार में कुछ भी नहीं कहा क्विन को जब पता चला कि किंग उसके चायल को एकसेप्ट करेगा तो उसे पता है इस सब लोग मारे जाएंगे वो अपने सिपाईयों को ओर्डर देती है कि जाओ और ह हौंग को बजाने के लिए गए हौंग कहता है क्रीन कहा है उन लोगों ने कहा क्रीन भी आगे चली गई हौंग फिर इसके लिए मान जाता है घर से बहुत दूर जाने के बाद उससे पता चला क्विन ने सिर्फ उसे सेफ करने के लिए जूट कहा था किंग को पता चला कि क् अज़नी आसनी से नहीं मैं बदला लूँगा तुम्हारे बेटे को एक ट्रेटर के बेटे के तरह बढ़ा करूँगा तुम हमेशा दड़पती रहोगी क्वीन फिर भी कुछ भी नहीं बताती है हॉं से रहा नहीं जाता वो क्वीन को लेने के लिए पैलेस में आ रहा था से आँ सैटिस्फाइ कर नहीं सकते हैं जाकर क्या फायता फिर भी हॉंग वहां से निकल गया किंग के आदमियों ने इनकी जगे को ढून लिया था इस सब लोगों को मार डालते हॉंग आगे चला गया तो बच जाता है बाद में हॉंग ने रियलाइस किया कि अगर वो फिर जल्दी से निकल बढ़ता है कि इनके साथ मिलकर हॉंग को बचाने के लिए पैलेस के जिन भी लोगों ने हेल्प की थी कि ने उन सब लोगों को मार डाला उनके सब ये पैलेस के सामने लटका दिये हॉंग का फ्रेंड भीश में था ये सब देखकर हॉंग बहुत रोता है रात में हॉंग पैलेस में खुश गया उसे जिसने भी रिजिस्ट के उन सब को मार डालता है फाइनली किंग के बास आ गया उसने का तुम्हारी स्वार्ड उठाओ मैं तुम्हें फाइटिंग का चांस देना चाता हूं ये दोनों फिर बहुत फाइट करते हैं किंग गयता है कि तुम्हें सचोंश में लगता है तुम मुझे हरा सकते हो हूं ने का कि मेरे पास खोने के लिए खुश भी नहीं किंग पूछता है क्या प्यार इतना ज़्यादा इंपोर्टन था हूं ने का तुम्हारी वज़े से मुझे प्यार हुआ वे बहुत ग्रेट फूल हूं ये दोनों बहुत लड़े किंग ने हूं को इंजोर कर दिया था किंग उसे फेस एक चांस जैता है कहता है अपनी तलवार नीचे फेक तो मैं तुमें जीने दूंगा हूं इसके लिए नहीं मानता इस फाइट में ये दोनों एक दूसरे को मार डालते है मरते मरते किंग ने राज को बढ़ाने के लिए एक गलत रस्ता चूस किया जो से सही लग रहा था हॉंग ने भी रियलाइज नहीं किया पर उसे क्विन से प्यार हो गया उसी के लिए फाइनल उसे जान दीनी पड़ी किंग भी हॉंग से बहुत प्यार करता था पर हमेशा उसे बिट्रेली मिल यह ट्रैजिक टेल एक अदम हो जाती है अगर आपको वीडियो अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दिजएगा मैं बहुत सारी मुविज लिकर आत रहता हूं तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दिजए और बेल नोटिवेशन आइकोन दावने मत भूलिएगा ह हम फिर से मिलेंगे और एक निमीवी के साथ तब तक लिए थैंक यू